हेलो फ्रेंड्स में प्रिया और अपने चैनल प्रियाज किचिन हिंदी में आपका स्वागत करती हूं आज में लेकर आई हूं कलाकंद बनानी की रेसपी जिसको घर में बनाना बहुत ही इजी है बस उसके लिए कुछ टिप्स फॉलो करने हैं और उसके लिए आपको मेरी ये डालेंगे दूद मैंने फुल क्रीम बाला लिया है और इसको बॉइल होनी देंगे ये देखिए दूद लगबग बॉइल हो चुका है उबल चुका है अब इसमें हम एक नीबू का जूस डालेंगे नीबू का जूस हम छान लेंगे उसके बाद ही डालेंगे नीबू की कर सकते हैं वो भी वही काम करेगा जो नीवू दूद को पनीर बनाने में करता है अब आप में बन जाएगा और छो थायोश को बिल्कुल अलग हो जैगा अब हम गैस ऑफ कर देंगे और यह देखिए बिलकुल पनीर अलग हो चुका है दूटसे अब एक बड़े बर्तन में इसको चलनी में छान लेंगे ताकि जो पनीर है वह बिल्कुल अलग हो जाये देखिए और इसको हलके हाथ से इस तरीके से दबाएंगे हमें बहुत हलके हाथ से इसको दबाना है ताकि पनीर में नहीं तूटे नहीं बिखरे नहीं और हलके हाथ से दबाते हुए इसका पानी है बिल्कुल निचोड लेना है और इसको रख देंगे ताकि पानी बिल्कुल अलग हो जाए अब हम गैस अन करके कढ़ा ही रखेंगे और इसमें एक लीटर दूद डालेंगे forgiveness drink की लिए रेशिपी को बनानी के लिए दो लीटर दूद कर यूज़ किया है एक लीटर दूद त्रेम मैंने मत चैना बनाई है यानि । पनीर बनाई है और एक लीटर दूद को इस तरीके से को 썹ंधी तरीक lesson करते हुए और जन जाएगा जनने से हमारी जो मिठाई हम बनाने जा रहे हैं उसका स्वाथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा आप देख सकते हैं दूद्ध जो है वो बिल्कुल गाड़ा हो रहा है धीरे-धीरे कम हो रहा है कि एक किनारों से हमें चुडाते हुए हमें दूद्ध पकाना है और यह देखिए अथ पानी बिल्कुल अलग हो चुका है जो हमने पनीर बनाया है उससे विल्कुल ड्राइब निए पनीर का सबस्दम्स करेंगे कि में इसको तोड़णा नहीं है क्योंकि अगर एक सथमी ली पाथ से मिक्स करते हुए डूद में मिक्स करना है और इसको पकाना है अब हम इसको हाई फ्लेंपर ही पकाएंगे बट हम इसको लगातार चलाते रहेंगे नहीं तो यह कड़ाई में नीचे लग जाएगा और इसके जलने का बहुत डर रहता है इस स्टेज पर अब हम इसमें एक कप चीनी डालेंगे चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब कम या ज्यादा रख सकते हैं फ्रेंड्स कलाकंद जो है वह बहुत ही सॉफ्ट मिठाई होती है इसलिए हमें इसको हलके हाज से मिक्स करना है ताकि यह दानेदार बने देखिए चीनी बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गई है और धीरे धीरे जो हमारा मिक्स्चर है वह भी क्या गाड़ा होता जा रहा है फ्रेंड्स आप भी मेरी इस रेसेपी को फॉलो करते हुए कलाकंद घर में बना प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं अपनी न्यू न्यू रेसिपी आपके साथ सेयर करती रहूं और यह देखिए जो पनीर है वह अच्छे से दूद में मिक्स हो गया है और चीनी भी बिल्कुल इसमें डिजॉल्व हो गई है और यह गाड़ा हो गया है और बहुत ही दानेदार बिल्कुल बना है जैसा कि हमको कलाकंद बनाने के लिए चाहिए कलाकंद जो है बहुत ही सौफ्ट मिठाई होती है जिसके लिए दानेदार मिक्शर होना बहुत जरूरी है और जो हमारा मिक्शर बनाया है कलाकंद बनाने आप देख सकते हैं। इसे हम continue चलाते हुए पकाएंगे ताकि यह जले नहीं। फ्रेंट्स मुझे नहीं लगता कि कोई होगा जिसको कलाकन पसंद ना हो। इसलिए आप भी मेरी इस रेसेपी को फॉलो करते हुए घर में बनाएं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। जैसे कि आप मेरी रेसेपी देख रहे हैं। कितनी आसानी से हम कलाकन बना सकते हैं। और यह लगभग रेडी हो चुका है। बिल्कुल ड्राइव हो गया है। अब हम गैस ओफ कर देंगे और एक प्लेट लेंगे और उसमें एक चम्मच घी डालकर इसको अच्छे से गानिस कर लेंगे। ताकि जब हम कलाकन के पीसिस को काटें तो उसमें वह चिपके नहीं। और आसानी से निकल आएं। कि अब इसमें हम जो कलाकंद का मिक्चर हमने रेडी किया है वह इसमें डाल लेंगे। इसको हम गरम गरम मिक्चर डालेंगे और इसको अच्छे से 4 तरफ से सैट रैक्केंगल सेब देंगे। चारोतरब से और अगर आपके पास कोई ऐसा प्लेट है जो चारोतरब से रेक्टेंगल सेप में हो तो आप उसमें भी इस मिक्सचर को डाल कर रख सकते हैं देखिए आप देख सकते हैं कि मैंने चारोगतरब से इसको एक सेप दिया है की कॉस Ste Wert और इसको की और इसको करने है काजू अपधाक अर पिस्ता बारिक लगता है यह ढेखने में तूShort लगता है कि लिए चुकत अवाधिस्ट लगता है पर इसको हलके हाथ से प्रैस कर देंगे ताकि ड्राइफ फ्रूट्स हैं वो सैट हो जाए अच्छे से और इसको लगबग 2 घंटे के लिए हम फ्रिज में सैट होने के लिए रख देंगे यह देखिए यह बिल्कुल सैट हो चुका है दो घंटे के बाद अब इसको हम पीसिज में काट लेंगे जैसा कि जो कलाकंद के सेप होते हैं उसके अकॉर्डिंग कलाकंद हमारा बहुत ही अच्छा बन कर आया है आप देख सकते हैं यह अच्छे से जम गया है और इसके पीसिज बहुत ही आसानी से कट रहे हैं प्रेंड्स यह ऐसी स्वीट है जिसमें हमने ज्यादा किसी भी इंग्रेडियन्स को नहीं डाला है इसलिए यह बिल्कुल प्योर है आप इसको ब्रत में भी खा सकते हैं और यह देखिए बिल्कुल दानेदार का लाकंद बना है और बहुती सॉफ्ट बना है और बहुत जल्दी यह रेसेपी बनके रेडी हो गई है इसलिए आप भी बनाएए और इंजॉय कीजिए और प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू